सो, स्वागत, वंदन, अभिनंदन। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे। देखो आज के मार्केट और पिछले कुछ दिनों का मार्केट लगातार जो एक कंट्रोवर्सी चल रही है मार्केट में ना, जो गिरावट का सिलसिला लगातार जारी है, कुछ कहना मुश्किल है कि क्या यहां इन्वेस्ट करें, किसमें इन्वेस्ट, इन्वेस्ट करें। और सबसे बड़ी बात है कि मार्केट की दिशा ने ना लोगों की दशा बदल दी है। इतने कमेंट आ गए हैं आज, और कमेंट के आधार पर सबका यही कहना था, खासकर जो मेरे बहुत प्यारे प्यारे कुछ दर्शक हैं जो बहुत कमेंट करते हैं, सर अब निकल जाना चाहिए मार्केट से क्योंकि मार्केट बहुत Volatile है, पैसा बनना मुश्किल है, क्योंकि फॉरेन कंट्रीज का मार्केट अच्छा है लेकिन हमारा मार्केट अभी वॉलेटिलिटी मार्केट बहुत ज्यादा है, कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं चल रहा है। तो ये सारी कहानी बता रही कि साहब यहां पास से निकल जाना या अपना इन्वेस्टमेंट रोक देना ज्यादा मुश्किल है। तो इस पर बात करने वाले हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है और हमें एज ए इन्वेस्टर क्या करना चाहिए। इतिहास क्या कहता है कि जब जब ऐसा हुआ है रिटर्न कितना बना है या कितना रिटर्न नहीं बना है, और लास्ट में आपके प्यारे प्यारे क्वेश्चन लेंगे। तो वीडियो पूरी देखना और प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। लाइक का टारगेट कम से कम 1000 लाइक रखता हूं। सो स्टार्ट करते हैं। मेरा पोर्टफोलियो था यार दो महीने पहले हरा भरा था, छियालीस परसेंट का रिटर्न दे रहा था। आज हालत ऐसी हो गई कि पैंतीस छत्तीस परसेंट पहुंच गया है, लेकिन I am happy because of that. इसके पीछे रीजन देखते हैं क्यों खुश हूं मैं। हम अपनी मार्केट की बात करते हैं तो यहां मार्केट की जो दशा है ना, स्थिति बिल्कुल सही नहीं है। लास्ट वन मंथ की अगर बात करें, इंडिया के टॉप तीस कंपनी दस percent return, last one month में minus four point four five percent. Same चीज हम निफ्टी फिफ्टी की बात करते हैं, इंडिया के टॉप पचास कंपनी, यहां भी दशा सही नहीं है। मतलब डेटा क्लियर है कि डेटा भाई साहब डेटा जैसा हम चाह रहे हैं वैसा नहीं है। क्या स्मॉल कैप मिड कैप ज्यादा फ्लैक्चुएट हो रहे हैं? ये small cap company my dear friend, और स्मॉल कैप आज के मार्केट के अनुसार आठ सौ इक्यावन पॉइंट स्मॉल कैप गिरा है, और पिछले वन मंथ में देखा जाए तो एक हजार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट स्मॉल कैप कंपनी गिरी है। जो लोग स्मॉल कैप फंड्स में निवेश करते हैं उनकी कहानी। लेकिन एक चीज और है, अगर आप पांच साल का डेटा देखोगे तो हर पांच साल में तीन सौ तेईस परसेंट स्मॉल कैप ने दिया है। यह बड़ा शानदार डेटा लगा। सेम चीज, सेम चीज हम मिड कैप की बात करते हैं। अगर मिड कैप कंपनियों की बात करोगे, लास्ट वन मंथ में दो हजार तीन सौ चौवन पॉइंट मिड कैप नीचे गिरा है। लास्ट वन ईयर के बात करें तो इक्यावन परसेंट मार्केट गिरा है। तो मार्केट की हालत तो ये है। विदेशी मार्केट की देखते हैं क्या होता है भाई। विदेशी मार्केट में हरा भरा माहौल चल रहा है भाई, यहां कोई दिक्कत तनाव देखने को नहीं मिल रहा है। चाहे आप यूएस की मार्केट की बात करो, चाहे बात करो आप चाइना की मार्केट की बात करो, तो यहां से लोगों का मन मनोबल टूट तो रहा है। इतिहास देखते हैं, इतिहास क्या कहता है, इसके बाद डिसीजन हम लेंगे कि सर इस मार्केट में बने रहना है कि अब कुछ समय के लिए अपने आप को रोक देना है। चलो देखते हैं यार, ये कुछ इतिहास है आपके सामने बताना चाहूंगा।
आप मनी कंट्रोल वेबसाइट में चेक कर लेना, बहुत अच्छे समझाया है। हिस्ट्री जो सबको जानना चाहिए। अगर हम बात करते हैं 1973 में 48% मार्केट में गिरावट थी। आप एक चीज ध्यान रखना, यहां समय का अंतर देखना कि कब कब साल में कब कब गिरावट ज्यादा हुई, उसके अनुसार आपको बहुत कुछ समझने को मिलेगा। 1973 48%, 1980 में माइनस ट्वेंटी सेवन का मार्केट हो गया था, पूरा मार्केट माइनस ट्वेंटी सेवन परसेंट पे था। साल दो उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ सतासी में माइनस चौंतीस परसेंट था, उन्नीस सौ नब्बे में माइनस बीस परसेंट था, दो हजार की बात करें माइनस फोर्टी नाइन परसेंट था, और 2008 की बात करें माइनस छप्पन परसेंट, दो हज़ार आठ में माइनस छप्पन परसेंट, और 2020 कोविड जिसको मैंने भी झेला और अपनी पूरा पोर्टफोलियो मैंने उसमें झेला, माइनस थर्टी फोर परसेंट का रिटर्न। ये चीज, ये चीज जो सामने हुई है ना, ये बहुत कुछ सिखाती है। और क्या सिखाती है मैं आपको ना समराइज मैंने कर दिया है, क्योंकि 2000, क्योंकि देखो हम ज्यादा से ज्यादा 16 साल की मार्केट का लेते हैं। 2000 में माइनस फोर्टी परसेंट, दो हज़ार आठ में माइनस फिफ्टी सिक्स परसेंट, दो हज़ार बीस में माइनस चौंतीस परसेंट। देखा जाए तो इन अगर 3 सालों की बात करें, 2000 से 2020 तक जो लोग मार्केट में इन्वेस्टेड रहे 280% का रिटर्न बनाया। अब देखो ऐसी स्थिति में काफी लोग तो मार्केट से निकल जाएंगे, लेकिन जो लोग टिके रहे, मैं पुराना डेटा बता रहा हूं थोड़ा, और जो लोग टिके रहे उन्होंने 280% का रिटर्न बनाया। दो हज़ार आठ से 2008 से भी आप टिके रहते आज के मार्केट तक, ये उनके लिए है जो लोग बीच में मार्केट छोड़ के जाते हैं। अगर आप मार्केट में टिके रहते सर, आप 1 लाख रुपए जमा किए होते उसकी वैल्यू 4.5 लाख हो जाती, 10 लाख अगर जमा किए होते 45 लाख के मालिक होते आज। और एक सिंपल सी एसआईपी, 2000 के एसआईपी मात्र ही पिछले 15 सालों में कम से कम आपको 10 से 12 लाख बना देती, वहीं अगर एफडी में करते 2 से 3 लाख। मैटर क्या है? क्लियर मैटर सिंपल है आपको सर कि जो डटा रहा पैसे उसने बनाई। ये जो लाइन जिन्होंने समझ ली सर वो मार्केट में अच्छा पैसा बना रहे हैं, और इन्हीं लाइन को देखते हुए मैं बना हूं, मैं टिका हूं। मैं जब जब भी मुझे डाउट होता है मार्केट को लेके काफी कुछ चीजें समझ में आ जाती है। जो डटा रहा पैसा उसने बनाया। स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट मतलब सर आपको 5 साल का संघर्ष रखना है मिनिमम, 5 साल का। मिड कैप में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो कम से कम 3 साल का आपको संघर्ष रखना है। लार्ज कैप फंड्स आपको बचाएंगे लेकिन रिटर्न्स आपको वो नहीं देंगे जो सोचकर आपने एसआईपी स्टार्ट की है। अब क्या कुछ मेरे बड़े प्यारे व्यूअर्स हैं, जब उनका कमेंट आया और जब वो डिसहार्टेड हुए ना, तो मुझे सारा चीज आपको बताना पड़ रहा है कि लार्ज कैप फंड्स में अच्छा तो लग रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म में रिटर्न लार्ज कैप फंड ने बहुत अच्छा नहीं बनाया है, आप सबको पता है और मैंने भी यही रखा है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी होगी। अब most important sir, sectorial fund आपने जो लिया है कम से कम उसको पांच साल का टाइम दो, पांच साल करके देखो पैसा इसमें बना है। अभी lump sum small cap sectorial fund में मत करो, बट एसआईपी कंटिन्यू करो। पूरा सार, पूरा सार मैंने दो स्लाइड में आपको दे दिया और ये दो स्लाइड जिन्होंने अच्छे से देख लिया, समझ लिया, मुझे नहीं लगता कभी मार्केट से निकलेंगे। ये दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट, खासकर सेक्टोरियल फंड्स को लेके बहुत टेंशन में लोग हैं। तो फिलहाल अभी लमसम उसमें नहीं करना है। लमसम किसमें करना है मैं लगातार अपने प्राइम ग्रुप में बता देता हूं कौन कौन से फंड में करना है, उस पर टारगेट दो। और फिलहाल अभी जो मार्केट की स्थिति चल रही है आप उसी में करना। मैं क्यों कह रहा हूं, देखो रीजन क्यों है, क्योंकि पूरा डेटा आपके सामने मैं लाया हूं यार। इसलिए रीजन है क्योंकि जब आप एनालिसिस देखोगे ना, जितने भी सेक्टोरियल फंड्स हैं अभी ओवर वैल्यूएशन पे चल रहे हैं। आप बैंक की बात करो, ऑटो की बात करो, आप एफएमसीजी की बात करो, IT, media, metal, pharma, PSU bank, आप यहां देखो इसका ना पी रेशियो चेक करो। पी रेशियो नॉर्मल 15 से 20 आइडियल होता है। आप देखो 48%, 33%, 31%, 38%, 53, 43, maximum maximum they are more than 30-40%। और ये डेटा nsc.com की साइट पे आपको मिल जाएगा। तो ये डेटा आपको क्या बताता है सर? ये डेटा आपको बताता है कि मार्केट में वॉलेटिलिटी अभी और बन सकती है, अपने आप को तैयार रखो। सिंपल क्लियर आपको बता दे रहा हूं, तैयार रखोगे पैसा बनाओगे। चलो अब आपके क्वेश्चन लेके चलते हैं। मुझे लगता है यहां तक डाउट क्लियर हो गया होगा। आपके क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, बहुत सारे क्वेश्चन थे। अंशुमन जी का क्वेश्चन है, sir please suggest if I need to make any changes in the SIP. Time horizon 15 साल का रखा। मैं हमेशा आपसे कहता हूं सर, आप कोई भी एसआईपी कर रहे हो, लमसम कर रहे हो, टारगेट बहुत इंपॉर्टेंट है। टारगेट रखोगे पैसा बनाओगे, क्योंकि उस टारगेट के अकॉर्डिंग आप अपने फंड्स की एलोकेशन चेंज कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि मेरा फंड परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो टाइम होराइजन इन्होंने रखा है 15 साल, ठीक है, टारगेट 4 करोड़, टोटल एसआईपी कर रहे हैं 35,000 का, और महीने सालाना 10% बढ़ाना चाह रहे हैं। चलो देखते हैं, इनका टारगेट है 4 करोड़ और 4 करोड़ टारगेट है 15 सालों में। चलो देखते हैं होता है कि नहीं, वो देखना बहुत अपने लिए इंपॉर्टेंट है। स्टेप अप कैलकुलेटर ऑनलाइन आप सर्च कर लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप मंथली इन्वेस्टमेंट 35,000 मंथली इन्वेस्टमेंट है इनकी, और 10% लगभग 10% सालाना बढ़ाना चाहते हैं, 16% आम नॉर्मली MUTUAL FUND रिटर्न आपको दे देता है, और लगभग 15 सालों के लिए। जब आप कैलकुलेट करोगे ना sir, it's coming around 4 crore. कितना आ रहा है? 4 करोड़ की वैल्यू आ रही है, और 4 करोड़ इन्होंने प्लान किया था। देखो चार करोड़ प्लान किया था, मतलब बहुत ही शानदार प्लानिंग, बहुत अच्छी है। अगर टेन परसेंट सालाना करते हैं रिटर्न अच्छा बनता है। चलो इनके फंड्स देख लेते हैं, बड़े इंटरेस्टिंग होंगे। सबसे पहले इन्होंने एक फंड में एंट्री किया है, वो फंड है हमारा DSP Nifty fifty equal weight index, ये है। दूसरा है Edelweiss mid cap fund, Mahindra Manulife multi cap fund, यहां मिड कैप लिया है, मल्टी कैप लिया है, क्वांट मल्टी कैप लिया है, जेएम फ्लेक्सी कैप फंड लिया फोर थाउजेंड, मोतीलाल ओसवाल का निफ्टी माइक्रो कैप लिया है, बंधन स्मॉल कैप लिया है। तो इनका जो पोर्टफोलियो है ये देख के मुझे लग रहा है कि बिल्कुल एक मॉडरेट पोर्टफोलियो है, ज्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। मेरे तरफ से सजेशन है कि जो ये DSP Nifty fifty equal weight index fund है, इसके जगह पे आप चाहो तो डीएसपी नेक्स्ट फिफ्टी इंडेक्स फंड ले सकते हो, चाहो तो। थोड़ा सा रिटर्न कंजर्वेटिव है, रिटर्न ठीक ठाक है। तो बाकी अंशुमन जी आपका पोर्टफोलियो बहुत ही शानदार है और मैं सबको कहूंगा सर इस तरह पोर्टफोलियो बनाओ। अगर आप बना सकते हो तो वेरी गुड यार, मेरी टेंशन खत्म होगी, मेरी ड्यूटी कम होगी। नहीं बना सकते हो व्हाट्सअप कर सकते हो, मैं आपका पोर्टफोलियो डेफिनेटली बनाऊंगा बहुत ही बेसिक कंसल्टेंसी के साथ। सो, अगला क्वेश्चन है सर, नमस्कार, आ, मैं Tata small cap, HDFC mid, Parag Parikh, Motilal large mid cap सभी में एक हजार रुपए के एसआईपी कर रहे हैं और साथ ही साथ वाइफ के नाम पे भी करना बहुत जरूरी है। मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में बताया है कि भाई साहब टैक्सेशन का एक लाख पच्चीस हजार सालाना छूट मिलती है। अगर आपका रिटर्न एक लाख पच्चीस हजार से ज्यादा है, आपका गेन ज्यादा है, आपको फायदा मिल रहा है, फायदा उठाओ ना भाई, क्या टेंशन है। अकेले खुद के नाम पे थोड़ी करना है, मैडम के नाम के करवाओ और जब भी रिटर्न ज्यादा मिले सेम अमाउंट को री इन्वेस्ट कर दो एक साल बाद। काफी लोगों को डाउट हो रहा था एक साल के अंदर, नहीं, एक साल बाद आपको री इन्वेस्ट कर देना है। अगर आप कैपिटल गेन के दायरे में आ रहे हो तो डेफिनेटली करवाना चाहिए। अब ये टोटल इनका आ रहा है सिक्स थाउजेंड। ये कह रहे हैं कि सर मैं अगर कंप्लीट करूं टेन परसेंट स्टेप अप से पच्चीस वर्ष के लिए, थर्टी फाइव ईयर के लिए, तो क्या तीन करोड़ हो पाएगा? चलो देख लेते हैं। ये चीज देखने के लिए अभी आप देख सकते हो। चलो मैं इसको रीसेट कर देता हूं। यहां आपका इनका टोटल सिक्स थाउजेंड था, ठीक है। मंथली इन्वेस्टमेंट कितना है मैं इंटर कर दे रहा हूं। यहां मंथली इन्वेस्टमेंट है और लगभग टेन परसेंट ये बढ़ाना बढ़ाना चाह रहे हैं। सिक्सटीन परसेंट का मैं आ, ले चल रहा हूं कि भाई रिटर्न एक्सपेक्टेड मिल जाएगा। और थर्टी फाइव ईयर्स एक बार कंफर्म करना चाहूंगा मैं, शायद थर्टी फाइव उन्होंने मेंशन किया है। समय पच्चीस, उम्र थर्टी फाइव, हाँ समय पच्चीस साल, तो पच्चीस साल में टेन परसेंट करना चाह रहे हैं तो पच्चीस साल यहां करूंगा, थर्टी फाइव नहीं, पच्चीस साल हम करना चाहेंगे। चलो देख लेते हैं टोटल इनका कितना बन रहा है। टोटल अगर इसी तरह करते हैं तो वैल्यू लगभग चार करोड़ वैल्यू इनकी बन रही है सर। कितनी बन रही है? फोर करोड़ वैल्यू इनकी बन रही है। तो सर देवनाथ जी थ्री करोड़ नहीं, फोर थाउजेंड आपका बन जाएगा। बाकी आपका पोर्टफोलियो पोर्टफोलियो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट पोर्टफोलियो देखते हैं। सर जी थोड़ा कंफ्यूजन है, जो टैक्स लगता है वो रिडीम करने के बाद खाते में कट के आता है या फिर हमें बाद में जमा करना पड़ता है? रिडीम करके नहीं आता सर।
जो टैक्स आपका कटता है, आपको सीए के साथ बैठ के हर फाइनेंशियल ईयर आपको टैक्स कटवाना पड़ता है, गवर्नमेंट को जमा करना पड़ता है। तो वो टैक्स आपके अपने ही, अगर आप कैपिटल गेन टैक्स के दायरे में आ रहे हो और एक लाख पच्चीस हजार से ऊपर में हो, तो जो आपका ऊपर का अमाउंट है, समझ गया, जो आपका ऊपर का अमाउंट है वो अमाउंट का आपका क्या लगेगा, उसमें टैक्स करके आपके जमा करना पड़ता है। तो भाई साहब ये जमा ही करना पड़ता है, लेकिन कुछ रास्ते मैंने ऑलरेडी बताया, वो फॉलो करोगे तो टैक्स से भी आप बच सकते हो। Last question sir, Palampur boys, भाई साहब बहुत अच्छा इनके कमेंट रहते हैं, thank you so much Palampur boys, बहुत अच्छा लगता है सारे वीडियोस में आपके कमेंट आते हैं। सॉरी मैं लेट पिक कर रहा हूं। सर पांच हजार के एसआईपी है, रिव्यू करना प्लीज। टारगेट एक करोड़ है, एक करोड़ का टारगेट है, बहुत बढ़िया टारगेट है। अब देखो क्या क्या फंड लिए हैं, मुझे देख के लगा कि फंड थोड़े ज्यादा है, मैंने थोड़े करेक्शन किए हैं पालमपुर बॉयज भाई। आ, आ, आदित्य बिरला पीएसयू फंड आपने ठीक है, पीएसयू में आपने ये किया है, ठीक है, मतलब सेक्टोरियल फंड आपने आदित्य बिरला पीएसयू फंड किया है, ठीक है, एचडीएफसी भी किया है, ये दो फंड आपने लिया है सेक्टोरियल में, ठीक है ना। ये दो इंपॉर्टेंट फंड आपके देखा जाए तो लगभग ग्यारह सौ है, जो मैं कहूंगा तो भी ज्यादा है। मतलब जितनी आपकी एसआईपी चल रही है, मैं हमेशा कहता हूं उसका टेन परसेंट आपका सेक्टोरियल फंड में होना चाहिए। कर लिया है तो अभी कोई बात नहीं, थोड़ा सा हम यहां कैलकुलेशन करेंगे। एचडीएफसी मिड कैप में पांच सौ रखा है, और देखो मिड कैप इनके कौन कौन से हैं, HDFC mid cap, Nippon mid cap, Motilal Oswal mid cap, तीनों में पांच पांच सौ किया। मैं आपको कह रहा हूं तीनों में से कोई एक रखो, क्या रखो, तीनों में से कोई एक मिड कैप रखो और बाकी जो है उसमें लमसम करते जाओ। जैसे आपने यहां lump sum HDFC mid cap में आप लमसम कर रहे हो, राइट, तो आपको एचडीएफसी मिड कैप में रखने की कोई जरूरत नहीं है, निपॉन में रखने की कोई जरूरत नहीं है। आप जो मोतीलाल ओसवाल मिड कैप में है इसी में टोटल रखते जाओ पंद्रह सौ, टोटल पंद्रह सौ इसी में करते जाओ, ठीक है। Kotak Mahindra equity direct fund में कोई बात नहीं, रख लो। अब मिड कैप मैंने बता दिया, इकट्ठा कर लो। Bank of India, Tata small cap, SBI small cap, तीनों में से केवल दो ही स्मॉल कैप रखो। बैंक ऑफ इंडिया मैंने रहने दिया है, टाटा में से एसबीआई में से कोई दोनों में से एक ही फंड रखो, बाकी आपका लमसम बहुत बढ़िया है। पोर्टफोलियो अगर आप लोग को डिजाइन करना है, नंबर मेरा व्हाट्सएप नंबर है, डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, जुड़ सकते हो फैमिली के प्राइम मेंबर की फैमिली से, राइट। सो आज की वीडियो बस इतना, आशा करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। बिल्कुल दिल से लाइक करना वीडियो को, और अगर चैनल पे नया सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं वीडियो के साथ, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।